मित्रो, आज हम आपके लिए एक ऐसा स्मॉल ट्री लाएं हैं, जो ना केवल फल है, बलकि महान औस दी है, गुन रखने वाला एक प्लांट भी है, जिसको आप सैतूत के नाम से जानते हैं, और यह है मोरस इंडिका, इसका नाम है, यह मोरसी फैमिली का है, इंडियन मलबरी भ पज़ड का इसका समय है, फरवरी में इसमें नए लीवज आ जाएंगे, इसकी कॉंपलें फूट जाएंगी, जैसे कि आप देख रहे हैं, इसके कॉड़ेट लीव होते हैं, सिर्रेट इसके मार्जिन है, और इसकी जो प्रोपेकेशन है, वो एर लेरिंग के माध्यम से आस यह एक एफरोडाइसिक है, एंटी बैलियसिस का इफेक्ट है, जो कि बाइल का ज्यादा बनना उसको कम करता है, और पितास्य की पत्री जो बनती है, उसको बनने से यह रोपता है, इसके पके हुए फल और पत्र दोनों का भरपूर सेवन करना चाहिए, इसके साथ शाथ य यह है, लिवर को रेमिडियेट करने में, उसको डिटोक्सिफाई करने में साहिक है, इसमें एकस्पेक्टोरेंट प्रोपर्टीज होती है, रेफ्रीजिरेंट होती है, पोली यूरिया की समस्या को दूर करता है, बार बार पे साब जाने की समस्या जो हो जाती है एजिंग क के बाद और स्टोमेटाइटिस की समस्या में माउट के अंदर इंफ्लामेशन सोर्स डवलप हो जाते हैं उससे भी यह हमें निजात दिलाता है वाथ हर पित हर और कफ निसकारक है यह है इसके पत्र का सुरस बना कर सेवन करना चाहिए 10 से 12 ml परियाप्थ होगा इसके बाद फलों का सर्वत भी अगर बन जाए तो पित्त प्रकोप में वो भी कारिये करता है ज्यादा अगर पित्त की पिरकिर्टी अगर होती है तो उससे छाती और उदर में दहा हो जाती है उसमें भी यह फायदा करता है कई बार लू लगने के कारण बुखार जैसे इस्तिती बन जाती है वोमिटिंग जैसे इस्तिती बन जाती है तो इसके पके हुए फल को मिश्री मिला कर सेवन करना चाहिए प्रमे की समस्या हो तो पत्रों की चटनी बनानी चाहिए और अगर किर्मी रोग हो तो पत्रों के सेवन करते समय इसमें थोड़ा सा सिलेरी का पाउडर भी मिला लेना चाहिए एपियम ग्रेविलेंस सलेरी होती है मुख गत अगर वरण है मुख के अंदर तो इसके पत्रों को उबाल कर कुला करना चाहिए और अगर स्वर्भंग की समश्या है बोलने में बोला नहीं जाता है स्वर्भंग हो गया है या फिर एक्सिडेंट के बाद या फिर कोई मानसिक स्ट्रेस के कारण बोल बंध हो जाते है उसको स्वर्भंग कहा गया है तो उसमें इसके डिकॉक्षन से गंडूस करना चाहिए इसका मतलब होता है कि इसके डिकॉक्षन को मुह में रखके गुल-गुल-गुल करके पांस से दस मिंट रखें दिन में दो बार इसको करना चाहिए इस तरह से यह प्रमुख रूप से पित की और वात की दोनों के रोगों को हरता है और पिता से की पत्थरी को बढ़ने से रोपता है इसको आप अपने घरों में लगा सकते हैं क्योंकि इसके फल हर मोसम में नहीं आते हैं तो इसके पत्थर का सेवन भी आप कर सकते हैं पत्थर का सुरश, पत्थर का डिकॉक्षन आपके स्वास्थे के संरक्षन हे तो विश्यष्लाब करता है फिर मिलेंगे आप से आपके स्वास्थे समवर्दन हे तो और राष्ट निर्मान में अपनी भूमी का निभाने हे तो आप सभी का धन्यवाद